सुरी दोस्तों वो किसी का कॉल आ गया था हाँ तो आपको लेवल पकड़िए सत्रा हजार सत्रा हजार के उपर निफ्टी रहता है बी ओन बाई साइट टारगेट इस नाओ सेवन्टी थाउजन वन हंड्रड के आसपास महाँ पर प्रॉफिट बुक कर लिजेगा फिर हमको द तो वेडनेस डे तक ही मुझे सत्रा हजार दोसो दोसो चालिस के आसपास निफ्टी दिख रहा है बट बाईंग में तभी रहना है जब निफ्टी सत्रा हजार के उपर रहता है ठीक है बैंक निफ्टी यहाँ पर या तो हीरो जीरो ट्रेल ले ली जिए पर ठीट नाइन थ इसके उपर 5-10 मिनट hold होने दीजिए 39,500 का SL लगाईए और फिर buy कीजिए 39,840,000 के बीच आपको bank nifty देखने को मिल सकता है और bank nifty nifty को खीच के ले जाएगा अगर उसने 39,550 को cross कर लिया ठीक है तो यह तो था update और stock में मुझे SBI और 1575 के उपर HDFC bank 1575 के उपर HDFC bank SBI 508 के उपर है बिंदास बने रही है 512, 515, 518, 522 इस परकार की लेवल उसमें आपको देखने को मिल सकते है कोटक bank 1712, 1712 इस लेवल को उपर टापता है इस लेवल को तो 1700 के SL के साथ उसको भी buy कर सकते है ठीक है फार्मा पूरे तकड़े अच्छे चल रहे हैं और मुझे लगता है फार्मा एक दो दिन और चलेंगे ग्लैन मार्क पर रजल रखिए 455 इस लेवल को क्रॉस करेगा तो बहुत बड़ी अपसाइड है उसमें 500-550 स्विंग ड्रेड आप ले सकते हैं ग्लैन मार्क में यह ध्यान रखिएगा और और कौन सा स्टॉक था लूपिन भी ठीक लग रहा है ठीक है पावर ग्रिड अच्छा लग रहा है पावर ग्रिड और बिलकुल अगर बॉटम से बाइंग किसी स्टॉक में आ सकती है तो रेन इन को थोड़ा देखिए रेन इडिस्टुरी गोद्रेच प्रोपर्टी ये मुझे दोनों ठीक लग रहे हैं कोई भी रिवर्सल इन में दिखता है तो पांस से दस प्रसेंट की तेजी इन दो स्टॉक में आपको दिख सकती है ठीक है तो चले दोस्तों यह यह जाना चाहि थोड़ा बो जो नीचे आ रहा है डेड़ बजे के बाद ये 17,050 के उपर होल्ड कर जाएगा और 17,100 तक की जर्नी तै कर रहेगा बैंक निफ्ट 39,550 ये नजर बना के रखे इस लेवल पे ठीक है चलिए थेंक यू वेरी मुच